नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राजेंद्र तिवारी और आप देख रहे हैं jyotish mantraa। आज हम बात करने वाले हैं कि भगवान और ईश्वर में क्या अंतर है, क्योंकि अक्सर हम लोग यही समझते हैं कि जो भगवान है वही ईश्वर है या भगवान और ईश्वर एक ही है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि ये दोनों ही अलग है, ले हम सब जानते हैं कि ईश्वर एक ही है, लेकिन इन दोनों शब्दों का जो अंतर है वो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि किन लोगों को या किन देवताओं को या किन विभूतियों को हम भगवान कहते हैं और किन को हम लोग ईश्वर के तुल्य मानते हैं। बस इसी बात की चर्चा हम इस वीडियो में करने वाले हैं। तो अगर आप भी जानना चाहते हैं कि भगवान और ईश्वर में क्या अंतर है या किन विभूतियों को हम भगवान कहते हैं, किन को हम ईश्वर कहते हैं, किस कारण से हम किसी को भगवान बोल देते हैं या ईश्वर बोल देते हैं, यही इस वीडियो हम जानने की कोशिश करेंगे। अगर आप भी सब चीज़ जानना चाहते हैं तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर कीजिए और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको कुछ बातें बता देता हूँ। जैसे आपने सुना होगा धनवान, गुणवान, विद्यावान, बलवान, ये वर्ड आपने सुने होंगे। उसी प्रकार से भगवान। अब हम गुणवान, धनवान और भगवान में क्या समानता देखते हैं, पहले ये बता दें। पहले तो हम वान की बात कर लेते हैं, जो आखिरी में वान लग रहा है, धनवान में वान लग रहा है या गुणवान में वान लग रहा है। तो अगर कोई व्यक्ति आपसे बोले कि ये जो व्यक्ति है वो गुणवान है, तो आप क्या समझेंगे मन में कि इसके पास गुण है या इसके अंदर ये गुणों से युक्त है या ये गुणों का स्वामी है। यही कह सोचेंगे ना कि इसके अंदर क्या होगा, गुण होगा कोई ना कोई सा, इसलिए लोग इसको गुणवान कह रहे हैं। धनवान किस व्यक्ति को कहेंगे? जिसके पास धन होगा, जिस जो धनों से युक्त होगा, जो धन का स्वामी होगा, हम उसको क्या बोलते हैं? धनवान बोलते हैं। तो वान का मतलब समझ में आ गया, स्वामी या संरक्षक, जिसकी वो रक्षा कर सकता है या जिसकी वो रक्षा करता है या जिसका वो स्वामी होता है, उसको हम क्या बोलेंगे? वान। क्लियर हुआ ये तक? अब हम बात करते हैं भग। भग एक तरह का गुण होता है, लेकिन भग में छह प्रकार के गुण होते हैं। भग एक तरह का शब्द है उस गुणों के समूह का, यानी बहुत सारे गुण हैं, उसका एक समूह बन गया। उस समूह को हमने किसका नाम दिया है? भग का नाम दिया है। तो भग प्लस वान से हमने क्या बनाया? भगवान। तो अब मैंने वान को तो आपको समझा दिया कि वान का मतलब क्या हुआ। वान का मतलब क्या हुआ? स्वामी या आधिपत्य, या जिस जो जिसके पास वो चीज़ होती है, जो युक्त होता है, उस पर्टिकुलर चीज़ से उसको हम वान बोलते हैं। जैसे मैंने धनवान का आपको एग्जाम्पल दिया, गुणवान का दिया, यशवान का दिया, इस टाइप से। ठीक है, अब मैं आपको भग की बात बता देता हूँ। भग मैंने आपको पहले ही समझा दिया कि एक पर्टिकुलर कुछ गुण होते हैं, उस गुणों के समूह को हमने भग का नाम दिया है। अब वो कौन-कौन से गुण होते हैं जिसका समूह भग कहलाता है, पहले हम ये जान लेते हैं। तो वो छह प्रकार के गुण होते हैं। छह प्रकार के गुण कौन-कौन से होते हैं, देखिए आप स्क्रीन पे आपको मैं बता रहा हूँ। संपूर्ण ऐश्वर्य, धर्म, यश, श्री, ज्ञान और वैराग्य।
ये जो छह गुण हैं, इन छह गुणों के जो समूह होता है उसी को हम क्या बोलते हैं? भग बोलते हैं। ठीक है, अब मैंने भग के बारे में बता दिया आपको कि ये छह गुण होते हैं। कौन कौन से छह गुण होते हैं फिर से सुन लीजिए। एक तो ऐश्वर्य, दूसरा धर्म, यश, श्री, ज्ञान और वैराग्य। ये जो छह चीज़ें हैं वो भग के अंतर्गत आती है, यानी भग शब्द जो है वो इन छह गुणों के समूह को हम भग बोलते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि भगवान वो महात्मा है, वो शक्ति है जिसके अंदर ये सारे गुण मौजूद होते हैं। जिस भी व्यक्ति के अंदर, जिस भी आत्मा के अंदर ये छह प्रकार के गुण मौजूद होते हैं, या इन छह प्रकार के गुणों से वो युक्त होता है, या ये छह प्रकार के गुणों का वो स्वामी होता है, उसी को हम भगवान बोलते हैं। ठीक है, अब ये जो चीज़ें हैं, ये छह प्रकार के जो गुण होते हैं वो एक साधारण इंसान में तो हो नहीं सकते। जैसे मैंने बताया ऐश्वर्य, सभी प्रकार का ऐश्वर्य उसके पास हो, सारे गुण उसके, सारे जो विद्याएं हैं वो उसके पास हो, सारी प्रकार के धर्म का वो पालन करता हो, सभी प्रकार के धर्म का वो पालन करता हो, उसके पास श्री हो, ठीक है, धन, धनवान हो, धन से युक्त हो, विद्या हो, वैराग्य हो, हर प्रकार के जो गुण होते हैं, जो छह प्रकार के गुण बताए वो एक आम इंसान में नहीं हो सकता। कुछ गुण किसी इंसान में हो सकते हैं, लेकिन ये सारे छह जो गुण मैंने अभी बताए वो सभी इंसानों के पास नहीं हो सकते। ये जो गुण है वो एक परम शक्ति में ही हो सकते हैं। इसीलिए ऐसे महात्मा को, ऐसे जो दिव्य शक्ति होती है, दिव्य पुरुष होते हैं या दिव्य आत्माएं होती है, उनको हम क्या बोलते हैं? भगवान बोलते हैं। जैसे भगवान कृष्ण है, भगवान शिव है, भगवान राम है, भगवान विष्णु है, ये सारे क्या हैं? भगवान हैं, क्योंकि इनके पास ये छह प्रकार के गुण मौजूद होते हैं। ठीक है, अब आप सोचोगे यार कि भगवान शिव भी भगवान है, राम भी भगवान है, भगवान कृष्ण भी भगवान है, विष्णु भी भगवान है, तो ईश्वर कौन है फिर, है ना? हम तो यही सोचते हैं ना कि यही ईश्वर है, यही भगवान है। तो अगर ये सारे भगवान हैं जो मैंने अभी बताया आपको, जिसको हम राम बोल रहे हैं, भगवान राम, भगवान कृष्ण, भगवान शिव, भगवान विष्णु, भगवान ब्रह्मा, ये सारे को जब हम भगवान बोल रहे हैं तो फिर ईश्वर कौन है? तो ईश्वर को यजुर्वेद में बताया गया कि ईश्वर के क्या गुण होते हैं। अभी मैंने किसके बताए? भगवान के गुण बताए। अब मैं आपको यजुर्वेद के जो चालीसवां अध्याय है, यजुर्वेद का जो चालीसवां अध्याय है उसका आठवां श्लोक, चालीसवें अध्याय का आठवें श्लोक में जो ईश्वर के गुण होते हैं, अभी मैंने बताया थे भगवान के गुण, ईश्वर में क्या क्या गुण होते हैं, वो मंत्र क्या है वो आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। इस मंत्र के अनुसार ईश्वर वो है जो सर्वशक्तिमान है, जो शरीर रहित है, मतलब इसमें इसमें किसी प्रकार का शरीर नहीं, मतलब इसका कोई मूर्ति नहीं है, जो छिद्र रहित हो, जिसके अंदर नाड़ी या नस का बंधन इसमें नहीं हो, कि किसी प्रकार की नाड़ी या नस इसके अंदर नहीं है, जो पवित्र हो, जो सभी प्रकार के पुण्यों से युक्त हो, जो अंतर्यामी हो, जो दुष्टों का तिरस्कार करे या दुष्टों का नाश करे, नाश करने वाला हो, जो स्वतः ही सिद्ध हो और जो सर्वव्यापक हो, वही ईश्वर है।
तो ईश्वर के क्या-क्या गुण होते हैं, किन लोगों को या किन महात्माओं को, किन विभूतियों को हम ईश्वर की श्रेणी में रखते हैं, वो मैंने अभी आपको बताया। जो काया रहित हो, शरीर रहित हो, जिसके अंदर शरीर नहीं हो, जो नस और नाड़ी से मुक्त हो, इसके अंदर किसी प्रकार का कोई बंधन ना हो, इसके बाद जो सर्वशक्तिमान हो, सर्वव्यापक हो, जो पवित्र हो, जो सभी प्रकार के पुण्यों से युक्त हो, इस प्रकार के जो गुण हैं वो होते हैं ईश्वर। तो ईश्वर की श्रेणी में हम ऐसे लोगों को रखते हैं जिनके अंदर ये गुण होते हैं, उनको हम ईश्वर की श्रेणी में रखते हैं। और जो मैंने पहले बताए छः गुण, वो गुणों से जो युक्त होते हैं उनको हम क्या रखते हैं, उनको हम भगवान की श्रेणी में रखते हैं। क्योंकि अगर भगवान राम ही सब कुछ होते, एक मिनट के लिए मान लेते हैं, तो उन्होंने शंकर जी की उपासना क्यों की? अगर हम शंकर जी को सब कुछ मान लेते हैं तो आपने देखा होगा कि शंकर भगवान तो खुद ध्यान में रहते हैं, वो भी तो किसी का ध्यान करते हैं, वो कौन है? या फिर विष्णु भगवान को अगर हम सब कुछ मान लेते हैं तो आपको मालूम है क्षीर सागर में जब वो लेटे रहते हैं तो वो अपनी आंखें बंद करके किसी न किसी का ध्यान करते हैं। तो वो किसी न किसी का जो ध्यान करते हैं, भगवान शंकर जो किसी, किसी न किसी का ध्यान करते हैं, वो जिसका ध्यान करते हैं वही ईश्वर है। ठीक है, वही ईश्वर है। और ये जो सारे क्या हैं वो है भगवान। तो आशा करता हूँ कि मेरा ये प्रयास आपको ठीक लगा। हो सकता है मेरी मंदबुद्धि में इतनी चीज़ें नहीं आई जिसके जिससे मैं इस इन चीज़ों को पूरी तरह से आपको एक्सप्लेन कर सकूँ, लेकिन जितना भी मुझे आता है उसके हिसाब से मैंने बताया कि ये किस प्रकार से भगवान और ईश्वर में ये थोड़ी सी जो भिन्नता है, थोड़ी सी जो अंतर है, वो मैंने बताने का प्रयास किया। अगर आपको ये प्रयास अच्छा लगा है और अगर वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर कीजिए और मेरे चैनल jyotish mantraa को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नए विषय के साथ। तब तक आप रहिए खुश और मुझे दीजिए आज्ञा। जय हिंद।